हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं cbse ने क्लास टेंथ मैथमेटिक्स की बुक में कौन-कौन से क्वेश्चन डिलीट करवाए हैं विद एग्जाम्पल चैप्टर वाइज पूरी बुक को देख लेंगे। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बच्चों के मन में कुछ कॉमन डाउट्स है। कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड Syllabus में है भी या नहीं, exercise 6.5 में कौन-कौन से क्वेश्चन डिलीट हुए, या थ्योरम ही डिलीट हुआ है, क्या साथ में क्वेश्चन पे भी कुछ फर्क पड़ा है। ट्रिग्नोमेट्री में exercise 8.2 और 8.4 विद एग्जाम्पल बताऊंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपको नहीं करने। और स्टैटिस्टिक चैप्टर 14 में भी बच्चों को बहुत ज़्यादा डाउट है, क्या इंटरनल में ये सारे टॉपिक जो डिलीट हुए पूछे जाएंगे या नहीं। तो इन सभी चीज़ों को हम कवर करते हैं और सबसे लास्ट में मैं कुछ टिप्स दूंगा क्या Deleted Syllabus का आपके आने वाले कल पे इलेवन ट्वेल्थ में जब आप मैथ्स लोगे तो उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा चैप्टर 1 है रियल नंबर। तो चैप्टर 1 है हमारा रियल नंबर। तो रियल नंबर से हम शुरू करते हैं। तो रियल नंबर में आपका क्या डिलीट हुआ है, Euclid division lemma. Euclid division lemma को cbse ने अपने Syllabus से कट कर दिया। यूक्लिड डिवीजन लेमा को आपको हटा देना है। तो यूक्लिड डिवीजन लेमा में यूक्लिड डिवीजन लेमा डिलीट हुआ, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम डिलीट नहीं हुआ। देखिए ये रहा आपका थ्योरम 1.1 यूक्लिड डिवीजन लेमा, ये आपके Syllabus से कट कर दिया गया है। एल्गोरिथम आपके Syllabus में है, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम। अब कौन कौन से क्वेश्चन डिलीट हुए तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। एग्जाम्पल 1 आपके Syllabus में है, तो एग्जाम्पल 1 आपके Syllabus में है, एग्जाम्पल 1 को मत कट कर देना, ठीक है। एग्जाम्पल 2 जिसमें भी आपको प्रूफ करना पड़ता था, ये example 2 so that every positive even integer is in the form of 2 q, ये आपके Syllabus से कट कर दिया गया है। सेम एग्जाम्पल 3 भी आपके Syllabus से कट कर दिया गया है। एग्जाम्पल 4 आपके Syllabus में है। अब exercise 1.1 पे आ जाते हैं। exercise 1.1 में क्वेश्चन नंबर 1 आपके Syllabus में है। क्वेश्चन नंबर 1 आपके Syllabus में बिल्कुल है। क्वेश्चन नंबर 2 आपके Syllabus से कट कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 3 आपके Syllabus में है। क्वेश्चन नंबर 4 आपके Syllabus से कट कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 5 भी है। फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक, उसके बाद आपका पूरा चैप्टर 1 एज इट इज़ है, इसमें कुछ भी कट नहीं हुआ है। चैप्टर वन, चैप्टर 1 में आपकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई रूट प्रूफ करने वाला, root two is irrational, root five is irrational, two minus root three. तो exercise 1.3 आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट exercise हो गया है, ठीक है। तो exercise 1.3 आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया है, तो इसे देख लीजिएगा। 1.4 भी आ रहा है। तो चैप्टर 2 पॉलिनोमियल में आपका क्या डिलीट हुआ है, statement and simple problem on division algorithm for polynomial with real coefficient, ये टॉपिक आपके Syllabus से हटा दिया गया। Geometrical meaning of zeros of the polynomial ये आपके Syllabus में है, इसे मत, ये कट नहीं हुआ है। मतलब exercise आपका two point one, 2.1 as it is है।
टू पॉइंट वन भी आ रहा है आपके सिलेबस में। Relationship between the zeros and coefficient ये भी आपके सिलेबस में है। अब ये देखिए relationship between the zeros division algorithm for polynomial ये आपके सिलेबस से कट कर दिया गया है। तो डिवीजन एल्गोरिथम में कौन कौन से एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल सिक्स आपके सिलेबस से कट कर दिया गया है, ये अपने बुक में टिक कर लीजिए। एग्जाम्पल सेवन, एग्जाम्पल सेवन भी हटा दिया गया है। एग्जाम्पल एट, ये सारे डिवीजन एल्गोरिथम, तो statement of division algorithm, statement और सिंपल प्रॉब्लम्स ये आपके सिलेबस से कट कर दिया गया। आगे देखिए एग्जाम्पल नाइन भी आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, एग्जाम्पल नाइन भी नहीं आएगा। तो exercise टू पॉइंट थ्री आपका पूरा कट कर दिया गया, पूरे सारे क्वेश्चन के डिवीजन एल्गोरिथम पे। पहले ये वाला क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट होता था, दो जीरोस दे दिए जाते थे, बाकी दो जीरोस निकालने, लेकिन इसमें आपको डिवीजन एल्गोरिथम का यूज़ करना पड़ रहा है, इसलिए ये क्वेश्चन हट गया। इसमें भी बच्चों को बहुत डाउट होता था। तो exercise टू पॉइंट थ्री आपका पूरा हट गया है। टू पॉइंट फोर में आपको क्या करना है, टू पॉइंट फोर में क्वेश्चन नंबर वन करना है, क्वेश्चन नंबर टू करना है, relationship between zeros and coefficient, alpha beta gamma. Question number three भी करना है, लेकिन फोर और फाइव आपके सिलेबस से कट कर दिया गया है। तो यहाँ पे चैप्टर टू के सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। तो pair of linear equation in two variable chapter three में क्या डिलीट हुआ है, सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड डिलीट हुआ है, कोई भी क्वेश्चन डिलीट नहीं हुआ। कोई भी क्वेश्चन आपको अगर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से दिया जाए तो उसे आपको एलिमिनेशन और सब्स्टिट्यूशन मेथड से करना है। क्वेश्चन कोई भी डिलीट नहीं हुआ, ये मैं बात को दोहराना चाहता हूँ। तो देखते हैं, तो पेज नंबर सीधा कुछ डिलीट नहीं हुआ है यहाँ तक, थ्री पॉइंट टू में भी कुछ डिलीट नहीं हुआ है, कोई भी क्वेश्चन आपको डिलीट नहीं मिलेगा। सब्स्टिट्यूशन मेथड, ये सारी चीज़ें आपके सिलेबस में है। तो सीधा पहुँचते हैं हम cross multiplication method. Cross multiplication method एक मेथड डिलीट हुआ है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से आपको किसी क्वेश्चन को नहीं करना, बाकी दो मेथड है एलिमिनेशन और सब्स्टिट्यूशन मेथड, इससे आप कर सकते हो। ठीक है, तो कौन सा क्वेश्चन डिलीट हुआ है दिखा देता हूँ। एग्जाम्पल फोर्टीन आपके सिलेबस में है, एग्जाम्पल फोर्टीन, एग्जाम्पल फिफ्टीन भी है। देखिए तो ये, ये पहला क्वेश्चन है, which of the following, which of the following pair of linear equation is unique solution, no solution, find it by cross multiplication method. इसे फाइंड करना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, तो आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज नहीं करोगे, यहाँ पे आप सब्स्टिट्यूशन या एलिमिनेशन मेथड यूज कर लोगे। ये सारे क्वेश्चन है लेकिन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से नहीं करना। और कौन से क्वेश्चन है देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, solve the following pair of linear equation by the substitution and cross multiplication method. तो यहाँ पे भी आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से नहीं करना, सब्स्टिट्यूशन से कर लेना और एलिमिनेशन दोनों से कर सकते हो। कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे डिलीट नहीं हुआ चैप्टर थ्री में, इस बात को अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि कोई क्वेश्चन डिलीट हुआ है चैप्टर थ्री से। बाकी आगे कुछ भी नहीं है, चैप्टर थ्री पूरा आ रहा है। ठीक है, तो चैप्टर फोर Quadratic Equation में आपका क्या डिलीट हुआ है, तो चैप्टर फोर में हमें देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। चैप्टर फोर में Quadratic Equation में आपका क्या डिलीट हुआ है, सिचुएशन प्रॉब्लम, जिसमें जिसमें हमें Quadratic Equation में इक्वेशन को रिड्यूस करना पड़ता है, इक्वेशन दे रखी नहीं होती खुद से, इक्वेशन बनाना पड़ता है Quadratic Equation में। इस टाइप के क्वेश्चन डिलीट हो गए हैं। तो कौन कौन से एग्जाम्पल आपके Syllabus से कट गया है, जैसे एग्जाम्पल वन, एग्जाम्पल वन आपके Syllabus से हटा दिया गया है। यहाँ पे रिप्रेजेंट करना है फॉलोइंग सिचुएशन मैथमेटिकली और सभी में Quadratic Equation बनेगा। क्वेश्चन नंबर तो एग्जाम्पल वन कट कर दिया गया है। बाकी देखिए एग्जाम्पल टू आपके Syllabus में है। Exercise four point one, four point one में क्वेश्चन नंबर वन है, लेकिन क्वेश्चन नंबर टू आपके Syllabus में कट कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर टू के फर्स्ट, क्वेश्चन नंबर टू के फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ सभी पार्ट हटा लो। फैक्टराइजेशन मेथड आपके बिल्कुल Syllabus में है। फैक्टराइजेशन एग्जाम्पल फोर आ रहा है, सारी चीज़ें आ रही है। कौन सा क्वेश्चन डिलीट हुआ है डायरेक्टली बताता हूँ। तो आपके Syllabus से क्वेश्चन नंबर टू तो नहीं, क्वेश्चन नंबर थ्री डिलीट हुआ है, क्वेश्चन नंबर फोर डिलीट हुआ है, क्वेश्चन नंबर फाइव डिलीट हुआ है। वर्ड प्रॉब्लम, कोई सा भी वर्ड प्रॉब्लम दिख जाए इसे हटा दो। वर्ड प्रॉब्लम पूरा हटा दिया गया है। सिचुएशन प्रॉब्लम जिसमें हमें Quadratic Equation बनानी पड़े खुद से। कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड 2019-20 सेशन से ही डिलीट हो गया था, तो इस बार भी नहीं आएगा। तो हम कंपैरिजन कर रहे हैं 2019-20 सेशन से। 2019-20 सेशन में जो चीज़ें आ रही थी क्या क्या इस बार हटा दी गई है 2000, तो प्रीवियस ईयर के रिस्पेक्ट में मैं कंपैरिजन करूँ तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड पिछली बार भी नहीं आता, इसलिए Cbse ने इसमें मेंशन नहीं किया। तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड आपके Syllabus में नहीं आ रहा। बच्चों को बहुत ज़्यादा डाउट था कि ये Syllabus में है या नहीं। तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से कोई भी क्वेश्चन नहीं करना। जो भी क्वेश्चन कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से दे रखा हो तो उसे आप फैक्टराइजेशन मेथड और क्वाड्रेटिक फार्मूला से कर लोगे। तो कौन कौन से क्वेश्चन हट गए हैं देखते हैं। देखिए, solve the equation given in example three by method of completing square. तो इसे आप, इसे आप कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से नहीं करोगे, इसे आप किससे कर लोगे, क्वाड्रेटिक फार्मूला से कर लोगे। एग्जाम्पल एट देखिए, एग्जाम्पल एट में भी सेम चीज़ें है, सॉल्व करना है by the method of completing square. तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से आप इस क्वेश्चन को नहीं करोगे। तो इसमें भी देखिए एग्जाम्पल नंबर नाइन में भी क्या है, find the root by the completing square method. Completing square method से रूट निकालना है, तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड का यूज़ नहीं करोगे। कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड ऑलरेडी आपके Syllabus से डिलीट है, इसे आप किससे निकाल दोगे, इसे आप निकाल दोगे फैक्टराइजेशन मेथड या क्वाड्रेटिक फार्मूला से। क्वाड्रेटिक फार्मूला आपके Syllabus में है, क्वाड्रेटिक फार्मूला कटा नहीं है, क्वाड्रेटिक फार्मूला एज इट इज है।
और देखिए ये वाला एग्जाम्पल 11 कट गया, सिचुएशनल प्रॉब्लम आ गई, सारी situational problem, word problem. Example 12 cut गया, मार्क कर लीजिए। एग्जाम्पल 13 आ रहा है, एग्जाम्पल नंबर 14 भी है, एग्जाम्पल नंबर 15 कट गया। बच्चे पूछ रहे थे अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम तो आ रहा है, लेकिन एग्जाम्पल नंबर 15 Syllabus में आएगा या नहीं? एग्जाम्पल नंबर 15 नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे Quadratic Equation रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। इसमें बहुत डाउट था बच्चों को। तो 4.3 में क्वेश्चन नंबर 1 आएगा बिल्कुल, लेकिन क्वेश्चन नंबर 1 में हमें क्या बोल रखा है, method of completing the square use करना है, तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड हम यूज़ नहीं करेंगे, तो यहाँ पे हम क्या यूज कर लेंगे, फैक्टराइजेशन मेथड या क्वाड्रेटिक फार्मूला, ठीक है। Question number 2, question number 2 भी है आपके Syllabus में। अब क्वेश्चन नंबर 4 से सारे क्वेश्चन आपके डिलीट हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर 4 कट हो गया, क्वेश्चन नंबर 5 भी कट हो गया, क्वेश्चन नंबर 6 भी कट हो गया, क्वेश्चन नंबर 7 भी कट हो गया, 8 भी हो गया, सारे सिचुएशनल प्रॉब्लम 8 9 10 11 सारे डिफिकल्ट क्वेश्चन इस चैप्टर के, इस exercise के। नेचर ऑफ रूट्स पे आते हैं। नेचर ऑफ रूट्स में एग्जाम्पल नंबर 16 है। अब एग्जाम्पल नंबर 17 सिचुएशनल प्रॉब्लम हो गया, ये भी हटा दिया गया है। सारे वर्ड प्रॉब्लम इस चैप्टर के हट गए और कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड वाला भी टॉपिक हट गया, ये 2019-20 में भी हट गया था, इसलिए हम 2000, इसलिए Cbse ने इसे इंडिविजुअली लिख के नहीं दिया। एग्जाम्पल नंबर 18 है। exercise 4.4 में देखिए क्या हटा है। exercise 4.4 में आपका 4.4 में क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 3 हट गया, situational problem, question number 4, question number 5 ये हटा दिया गया है। तो चैप्टर नंबर 5 में आपका क्या डिलीट हुआ है? चैप्टर नंबर 5 में, चैप्टर नंबर 5 में आपका क्या डिलीट हुआ है? ऐसे वर्ड प्रॉब्लम जो कि एस एन वाले फॉर्मूले पे डिपेंड करते हैं, एन ए टर्म वाले फॉर्मूले पे नहीं, ये बात ध्यान रखिएगा। तो कौन-कौन से क्वेश्चन कट कर दिए गए हैं तो देखते हैं हम। तो शुरुआत में आपका कुछ भी नहीं कट हुआ है, ये पूरा आ रहा है। एग्जाम्पल 1 2 3 4 सब 5.1 पूरा करना है। 5.2, 5.2 में बच्चों को डाउट है कि कौन-कौन से एग्जाम्पल जैसे वर्ड प्रॉब्लम, तो देखिए एग्जाम्पल 9, एग्जाम्पल 9 बिल्कुल आपके Syllabus में है क्योंकि एन टर्म वाले फॉर्मूले पे डिपेंड कर रहा है, नॉट एस एन वाले फॉर्मूले पे। तो एग्जाम्पल 9 है। सेम एग्जाम्पल 10 में भी दिक्कत थी, एग्जाम्पल 10 भी आपके Syllabus में है, ये भी एन टर्म वाले फॉर्मूले पे डिपेंड कर रहा है, नॉट एस एन टर्म वाले फॉर्मूले पे। तो exercise five point, five point two में 5.2 के सारे क्वेश्चन आपको करने हैं, कोई सा भी क्वेश्चन नीचे के सारे बच-, बच्चों को मेनली 18, 19, 20, 19 और 20 में दिक्कत थी, 19 और 20 आ रहा है, हाँ भाई Syllabus में आ रहा है, इसे मत कट करिएगा क्योंकि एन टर्म वाले फॉर्मूले पे, sum of first N terms वाले फॉर्मूले पे जिसमें आपको रिड्यूस करना पड़े, एपी खुद से बनाना पड़े, उस टाइप के क्वेश्चन सिचुएशनल प्रॉब्लम या वर्ड प्रॉब्लम डिलीट हुए हैं।
देखिए कौन कौन से क्वेश्चन डिलीट हुए विद एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं, सारे एग्जाम्पल यहाँ तक आ रहे हैं। तो एग्जाम्पल नंबर 16 आपके Syllabus से कट कर दिया गया है। एग्जाम्पल नंबर 16 हटा लो, अपने बुक से कट कर लो। exercise 5.3, 5.3 में यहाँ तक सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से आपके कटना शुरू हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 15 कट कर दिया, इसमें आपको एपी बनानी पड़ेगी और एसएन का फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 18 भी आपका कट हो गया। क्वेश्चन नंबर 19, 19 भी कट हो गया और क्वेश्चन नंबर 20 भी कट हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 20 को भी हटा लो। तो एपी को देख लिया आपने। ऑप्शनल में देखिए, ऑप्शनल में एसएन फॉर्मूले पे, एसएन वाले फॉर्मूले पे कौन क्वेश्चन नंबर 3 डिपेंड कर रहा है, क्वेश्चन नंबर 4 भी डिपेंड कर रहा है और क्वेश्चन नंबर 5 भी डिपेंड कर रहा है। तो ये तीन क्वेश्चन और हटा लीजिए। तो ट्रायंगल में, चैप्टर 6 ट्रायंगल में आपके सिर्फ दो थ्योरम डिलीट हुए, इसके एप्लीकेशन नहीं, इस, इसका एप्लीकेशन आप यूज कर सकते हैं। तो चैप्टर 6 में आपके चार थ्योरम थे, PPT, area of two similar triangle, तीसरा पाइथागोरस थ्योरम और उसका कन्वर्स। तो the ratio of area of two similar triangle is square of ratio of their corresponding side, ये वाला थ्योरम आपका कोई भी क्वेश्चन डिलीट नहीं हुआ, इसका एप्लीकेशन भी आ रहा है। तो इसमें डाउट बहुत बच्चों का था कि इसके एप्लीकेशन डिलीट होंगे, नहीं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं डिलीट होंगे। थ्योरम 6.2 आ रहा है, तो सीधा हम पहुँचते हैं एरिया वाले पे। बच्चों को बहुत डाउट था, थ्योरम 6.6 का एप्लीकेशन नहीं डिलीट हुआ, the ratio of area of two similar triangle is square of the ratio of the corresponding sides. Theorem 6.6 हटा दिया, कोई क्वेश्चन डिलीट नहीं हुआ है। अब देखिए पाइथागोरस थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट हो गया पेपर के लिए, 6.8 जो थ्योरम अभी देख रहे हो 6.8, थ्योरम 6.8 बहुत इंपॉर्टेंट हो गया आपके Syllabus के लिए, Syllabus में आएगा ही, पेपर में आएगा भाई। अब देखिए इसका कन्वर्स, कन्वर्स और पाइथागोरस थ्योरम आपके Syllabus से हटा दिया गया है, ये भी आपके Syllabus में डिलीट हो गया। तो चार थ्योरम थे, दो थ्योरम इंपॉर्टेंट है और इन्हीं में से एक आएगा, दोनों भी आ सकते हैं। तो इसमें कोई भी क्वेश्चन डिलीट नहीं हुआ, ठीक है, इसका एप्लीकेशन भी यूज़ कर सकते हो। और ऑप्शनल में कोई क्वेश्चन है ही नहीं, मतलब दो थ्योरम डिलीट हुए चैप्टर 6 से और कुछ डिलीट नहीं हुआ है। चैप्टर 7 कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में एरिया ऑफ ट्रायंगल को डिलीट कर दिया गया है। सीधा शुरुआत की कोई exercise 7.1 नहीं डिलीट हुआ, 7.2 में भी कुछ डिलीट नहीं हुआ, ठीक है, सेक्शन फॉर्मूला कुछ नहीं डिलीट हुआ। अब यहाँ पे हम जैसी एरिया पे आएंगे डिलीट होना शुरू हो जाएगा। 7.2 पूरा आ रहा है। अब देखिए ये डिलीट हो गया आपका area of triangle, area of triangle cut कर दीजिए, बहुत सारे क्वेश्चन डिलीट हुए। एरिया ऑफ ट्रायंगल में कोलिनियर बहुत आसानी से हम प्रूव कर लेते थे, लेकिन अब एरिया ऑफ ट्रायंगल वाला टॉपिक डिलीट हो गया है। तो एरिया एग्जाम्पल 11 नहीं आ रहा, एग्जाम्पल 12 भी कट हो गया, एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है। एग्जाम्पल 13 भी डिलीट हो गया है, find the area of the triangle. Example 14, Example 14, find the value of k if the point A B C D are collinear. Collinear proof करने के दो तरीके थे। पहला तरीका exercise 7.1 में सीखा, A B plus B C is equal to A C proof कर दो, A B C are collinear, एक सिंगल लाइन पे लाई कर रहे हो तीनों पॉइंट। तो ये वाला क्वेश्चन आपके Syllabus में है, एग्जाम्पल 14, दूसरे मेथड से कर लोगे, ठीक है। ये एरिया ऑफ ट्रायंगल वाला मेथड यूज़ नहीं करोगे, कर भी दोगे तो पेपर में नंबर नहीं कटेंगे अगर आपको याद है। एग्जाम्पल नंबर 15 भी डिलीट हो गया है, exercise 7.3 पूरी डिलीट हो गई है, पूरी सारे क्वेश्चन एरिया ऑफ ट्रायंगल के बेस पे, तो सारे क्वेश्चन काट लीजिए 1 2 3 4 5, ठीक है। तो चैप्टर सेवन पॉइंट सेवन पॉइंट फोर में सभी क्वेश्चन आ रहे हैं, सिर्फ सिवाय क्वेश्चन नंबर 5 के सेकंड पार्ट को देखिए। Question number second also calculate the area of the triangle in these case. Area of triangle वाला क्वेश्चन नहीं आएगा second part. What do you observe, triangle बना के दे रखा है, कोऑर्डिनेट्स तो हम निकाल सकते हैं पहले वाले पार्ट में, पहले वाले पार्ट में कोऑर्डिनेट्स निकालें, लेकिन दूसरे पार्ट में एरिया निकालना हमें नहीं आता क्योंकि एरिया ऑफ ट्रायंगल हमारे Syllabus से कट कर दिया गया है। और कुछ कट हुआ है और कुछ मुझे नहीं लगता ऑप्शनल से, जहाँ पे भी एरिया ऑफ ट्रायंगल दिख जाए एरिया ऑफ ट्रायंगल नहीं निकालना क्योंकि एरिया ऑफ ट्रायंगल हमारे Syllabus से हट गया है। तो चैप्टर 7 में कोलिनियर प्रूफ करने के दो तरीके थे, एरिया ऑफ ट्रायंगल को जीरो के बराबर प्रूफ कर दो तो कोलिनियर हो जाता है, ये मेथड हट गया है तो आपको पहले मेथड से करना पड़ेगा। चैप्टर 8 इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री में आपका trigonometric ratios for 0 degree and 90 degree नहीं आएगा, मतलब क्वेश्चन दिखा देता हूँ, 0 डिग्री और 90 डिग्री पे कोई प्रूफ नहीं पूछ, पूछा जाएगा। आगे बढ़ते रहिए, ये सारी चीज़ें सीधा पेज नंबर 183 पे आते हैं। exercise वन एट पॉइंट वन पूरा आ रहा है आपके Syllabus में, तो यहाँ पे trigonometric ratios for 0 degree and 90 degree, ये 0 डिग्री और 90 डिग्री पे आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपको पूरा टेबल करना है। ये नहीं पूछेंगे, लेकिन आधा टेबल पढ़ने से क्या फ़ायदा, 0 डिग्री और 90 डिग्री यहाँ आपका गायब हो रहा है, 0 डिग्री और 90 डिग्री पे कोई प्रूफ नहीं होगा, लेकिन आप आधा क्यों याद करोगे, पूरा ज़िंदगी और ट्रिग्नोमेट्री के सारे रेशोज याद होने चाहिए। 0 30 45 60 90 पाँच ही तो है, तो कौन से क्वेश्चन टाइप के क्वेश्चन नहीं आएंगे, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे question third part, question number 2 का third part sine two A equal to two sine है, यहाँ पे आंसर आपका A equal to 0 degree आएगा। इस टाइप के क्वेश्चन पूछने आएंगे, 0 डिग्री और 90 डिग्री पे कोई प्रूफ नहीं आएगा तो आपके एग्जाम में, लेकिन आपको पूरा करना है ये टॉपिक, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री आप पूरा पढ़े तो वही बेहतर। कुछ आइडेंटिटी डिलीट हुई आपके Syllabus से, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वाले, तो ये रही आपकी आइडेंटिटी, ये सारी आइडेंटिटी आपके Syllabus से sine 90 minus A equal to cos A, ये सारी आइडेंटिटी आपके Syllabus से काट दी गई है।
तो कौन से क्वेश्चन कट हुए हैं? एग्जाम्पल नाइन आपके सिलेबस से कट हो गया है, एग्जाम्पल टेन भी आपके सिलेबस से गया, ये भी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल पे है। एग्जाम्पल इलेवन भी आपके सिलेबस से गया, eight point three, eight point three पूरा एक्सरसाइज आपके सिलेबस से कट कर दिया गया है, ठीक है, सारे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे है। तो अब हम एट पॉइंट फोर में आते हैं और एट पॉइंट फोर में देखते हैं कौन से कौन से क्वेश्चन आपके सिलेबस से काट दिए गए हैं। तो यहाँ पे कुछ नहीं कट हुआ है। तो एट पॉइंट फोर में आपका क्वेश्चन नंबर थ्री कट कर दिया है क्योंकि यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का यूज़ आएगा, बाकी सब आपके सिलेबस में है। तो ट्रिग्नोमेट्री में सिर्फ इतना ही कटा है। और मेरी राय माने तो ट्रिग्नोमेट्री पूरा पढ़ ले, पूरा पढ़ोगे क्योंकि इसकी बहुत जगह यूज आएगी। जीरो डिग्री और नाइन्टी डिग्री हटाने का क्या फ़ायदा है सी बी एस ई जाने। Chapter number nine, chapter number nine application of trigonometry, इसमें कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, पूरा टॉपिक आपके सिलेबस में आ रहा है, ठीक है। Chapter number ten, chapter number ten circles, इसमें भी कुछ डिलीट नहीं हुआ, ये भी पूरा टॉपिक आपके सिलेबस में आ रहा है। चैप्टर इलेवन कंस्ट्रक्शन में आपका क्या डिलीट हुआ है? कंस्ट्रक्शन में आपका construction of a triangle similar to a given triangle, ये वाला आपका डिलीट ऑफ लाइन सेगमेंट आपके सिलेबस में है, इलेवन पॉइंट वन भी आपके सिलेबस में है, ठीक है। तो आपका डिलीट हुआ है कौन सा question? To construct a triangles similar to a given triangle, construction eleven point two. तो कोई भी ट्रायंगल आपको फॉर्म करना पड़े तो एग्जाम्पल नंबर वन आपके सिलेबस से कट हो गया है, एग्जाम्पल नंबर वन काट लीजिए। एग्जाम्पल नंबर टू भी यहाँ पे भी आपको कंस्ट्रक्टेड ट्रायंगल करना है, तो ये भी आपके सिलेबस से गायब हो गया है। एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर वन आपको बिल्कुल करना है, यहाँ पे लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है, इसे डिवाइड करना है किसी फिक्स रेशो में। अब बाकी अब question number two, question number three, question number four, question number five, question number six, question number seven, ये सारी चीज़ें काट दी गई है। और इसके अलावा नेक्स्ट एक्सरसाइज पूरा आपके सिलेबस में आ रहा है टेंशन वाला, इसमें कुछ भी कट नहीं हुआ है। तो ये वाला एक्सरसाइज आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, most important, very very important डाल लीजिए ये वाले एक्सरसाइज से पक्का क्वेश्चन आएगा। तो इस चैप्टर में बस इतना ही था। तो chapter number twelve area related to circle में आपका क्या डिलीट हुआ है? Problem on centre angle of 120 degree. यहाँ पे थीटा की वैल्यू जहाँ पे भी 120 डिग्री पहले आता था, साइन 120 डिग्री कोस 120 डिग्री की वैल्यू आपको लिखनी पड़ती थी, ये आपको ना याद करने की जरूरत है ना समझने की, ये चीज़ नहीं आएगा। थीटा और कुछ आ सकता है लेकिन 120 डिग्री किस क्वेश्चन में यूज हुआ है? तो आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री में सेम चीज़ यूज हुई है, फर्स्ट एक्सरसाइज में कुछ नहीं हुआ है। सीधा एग्जाम्पल नंबर थ्री पे चलते हैं और देख लेते हैं। तो यहाँ पे आ गया आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री। तो ये क्वेश्चन अगर मैं बोलूँ ये क्वेश्चन डिलीट हुआ है, नहीं, ये क्वेश्चन आपके सिलेबस में है, लेकिन यहाँ पे थीटा की जगह 120 डिग्री नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे एंगल आपका सेंट्रल एंगल 120 डिग्री नहीं हो सकता, यहाँ पे सेक्टर और सेगमेंट का हमें एरिया निकालना पड़ता था।
और आगे और कौन सा क्वेश्चन डिलीट हुआ है आपके सिलेबस से? एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट टू पे आते हैं और डायरेक्टली आपको दिखा देता हूँ question number seven. Question number seven पे भी आपका सेंट्रल एंगल देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन पे भी आपका सेंट्रल एंगल क्या है, वन ट्वेंटी डिग्री। तो ये वाला क्वेश्चन डिलीट नहीं हुआ है, बस यहाँ पे सेंट्रल एंगल को चेंज करना पड़ेगा, कुछ और बना सकते हैं थर्टी सिक्सटी फोर्टी फाइव नाइन्टी, लेकिन वन ट्वेंटी नाइन्टी तक ही आएगा, जीरो से नाइन्टी की रेंज होगी। लेकिन पहले आपको बता रखा है ट्रिग्नोमेट्री में जीरो नाइन्टी डिग्री हटा दे तो क्या बचा, थर्टी फोर्टी फाइव एंड सिक्सटी, ये तीन एंगल पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बाकी इसमें चैप्टर ट्वेल्व में और कुछ नहीं कटा है, बाकी सारी चीज़ें आ रही है। तो chapter thirteen most important topic of your syllabus, surface area and volume, इसमें हमारा frustum of frustum of cone को हटा दिया गया है। तो फ्रस्टम ऑफ कोन पे पहुंचते हैं, तो यहाँ पे हम आ गए फ्रस्टम ऑफ कोन। तो फ्रस्टम ऑफ कोन आपके सिलेबस से काट दिया गया है, फ्रस्टम ऑफ कोन हट गया। तो एग्जाम्पल ट्वेल्व भी आपके सिलेबस से कट कर दिया गया है, ये सारे फॉर्मूले सब कट हो गए हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्टीन भी कट हो गया है आपके सिलेबस से, एग्जाम्पल नंबर थर्टीन। उसके बाद एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन भी आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। और एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट फोर पूरा फर्स्ट टर्म कोन पे है, तो इसलिए पूरा थर्टीन पॉइंट फोर ही कट कर दीजिए सारे को, थर्टीन पॉइंट फोर कट कर दीजिए सारे क्वेश्चन वन टू थ्री फोर फाइव सारे question. Three thirteen point five option में क्या चीज़ें काट दी गई है, तो ये भी टिक कर लीजिए। थर्टीन पॉइंट फाइव में आपका क्या कटा है, तो देखिए थर्टीन पॉइंट फाइव में आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन, जिसमें आपको प्रूफ करना है formula cut surface area and total surface area of the frustum of cone, derive the formula. Question number seven में first volume of the frustum of cone, ये भी सिक्स और सेवन भी, और बाकी पूरी चीज़ें आ रही है। Most important chapter for your examination. तो चैप्टर नंबर फोर्टीन में आपका step deviation method for finding the mean, mean को फाइंड करने के तीन मेथड थे, इसमें से स्टेप डेविएशन मेथड कट हो गया, डायरेक्ट मेथड और एज्यूम्ड मीन मेथड आपके सिलेबस में है। तो देखिए क्या आपके सिलेबस में कौन सा एग्जाम्पल नंबर टू डायरेक्टली कट हुआ है, देखिए सीधा सीधा हम देखते हैं example number two, example number two पे पहुंच रहे हैं, ऊपर ही रह गया। तो एग्जाम्पल नंबर टू देख लीजिए। एग्जाम्पल नंबर टू में क्या कटा है, find the mean percentage of the female teacher by all three method. तीन मेथड डिस्कस किए ऊपर, इसमें से आपको स्टेप डेविएशन मेथड नहीं करना, बाकी दो मेथड डायरेक्ट मेथड और एज्यूम्ड मीन मेथड से एग्जामिनेशन में कर सकते हो, ठीक है। और कोई क्वेश्चन में इस तरीके से भी नहीं लिखा, मैं पर्टिकुलरली बता रहा हूँ कि क्वेश्चन में किस क्वेश्चन में क्या करना है, इसमें आपको डिलीट करना है।
बाकी सारे क्वेश्चन में आपको मीन ही निकालना है और कुछ नहीं है, इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। तो और आगे कटा है cumulative frequency graph. Cumulative frequency graph को भी काट दिया गया है। बाकी सारे क्वेश्चन में मीन निकालना है, मीन निकालने के कोई सा भी मेथड यूज़ करो, ये आपके ऊपर है। मोड पूरा आ रहा है, कुछ कट नहीं हुआ है। 14.2 पूरा करना है आपको। और 14.2 में अब देखिए फिर मीडियन निकालना है। मीडियन में जहाँ पे भी मोर देन और लेस देन टाइप का कुछ हो ग्राफ बनाना पड़े, उस टाइप का कट गया है। जैसे देख लीजिए, बताता हूँ, लेस देन टेन इस टाइप का ग्राफ अगर बनाना पड़े आपको तो ये नहीं आएगा। सिंपल ग्राफ आएगा टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से फोर्टी वाला। मोर देन और इक्वल टू टेन इस टाइप के ग्राफ नहीं पढ़ने तुम्हें, ठीक है। सिंपल इस टाइप का हो तो चलेगा। ये आपके सिलेबस में टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी में भी नहीं था। एग्जाम्पल नंबर सेवन ये आपके सिलेबस से कट गया क्योंकि height in centi less than one forty, less than one forty five इस टाइप का नहीं चलेगा। ये आएगा क्योंकि शुरुआत में बस लिखा है बिलो वन ट्वेंटी फाइव, ये चलेगा। इसमें मीडियन निकालना। कौन सा क्वेश्चन नंबर कटा है, कौन सा क्वेश्चन नंबर कटा है अभी आपको बताता हूँ। एक second, question number three, question number three आपके सिलेबस से कट हो गया है, इसे हमने सिलेबस से हटा दिया है। अब ओजीव वाला पूरा कट हो गया। यहाँ से graphical representation of cumulative frequency, यहाँ से कुछ भी नहीं करना। इस पॉइंट से cumulative graphical representation of the cumulative frequency distribution यहाँ से आपका पूरा कट हो गया है, कुछ भी नहीं करना, एक वर्ड भी नहीं करना यहाँ से। Ogive less than ogive, more than ogive, ये सारा कट हो गया। एग्जाम्पल नाइन, एग्जाम्पल नाइन, ठीक है। एक्सरसाइज 14.4 पूरा आपके सिलेबस से कट हो गया। सारे में ओजीव ड्रॉ करना है, ओजीव वाला आपके सिलेबस से कट हो गया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, चार नंबर का आता था। और चैप्टर नंबर 15 में क्या डिलीट हुआ? चैप्टर नंबर 15 में कुछ भी डिलीट नहीं हुआ। तो यहाँ पे मैंने आपको सारे पॉइंट डिस्कस कर लिए। अब मैं कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ। ट्रिग्नोमेट्री में क्या आपको ट्वेंटी जीरो डिग्री और नाइन्टी डिग्री वाला पढ़ना चाहिए? हाँ, ट्रिग्नोमेट्री में हर एक चीज़ पढ़िए क्योंकि आपका आगे यूज आएगा। ट्रिग्नोमेट्री हर जगह घुस जाती है, इलेवंथ में, ट्वेल्थ में। अगर बेसिक मैथ्स लेना है तो आपको अवॉइड कर सकते हो, फिर भी आपको ट्रिग्नोमेट्री में कुछ नहीं छोड़ना चाहिए, मैं आपको रिकमेंड करूँगा। अब एक्सरसाइज 2.3 में डिवीजन, डिवीजन आपने नाइन्थ क्लास में भी सीखा था, तो डिवीजन करने में कोई दिक्कत नहीं है। कुछ एक्स्ट्रा कर लोगे जिसमें आपको थोड़ा भी डाउट लगता है कि कोई बंदा आपको ढंग से बता नहीं पाया सिलेबस, सीबीएसई ने भी कुछ कन्फ्यूजन रख दिया है, कुछ टॉपिक रिलेटेड है अगले टॉपिक से, ठीक है। यूक्लिड डिवीजन लेमा आपके सिलेबस से कट गया है, यहाँ पे डिवीजन एल्गोरिथम काट दिया गया, लेकिन ये सारी चीज़ें आप पहले पढ़ चुके हो, नाइन्थ में भी आपको डिवाइड करना तो आता था, A is equal to B Q plus R के फॉर्म में लिखते थे, तो इसको भी आप पढ़ लीजिए।
ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री को देख लीजिए। और एपी वाले में एसएन वाला, एसएन वाला मैंने बता दिया कौन कौन से एग्जाम्पल में दिक्कत है, सारी चीज़ें आपके डाउट। और बेसिक और बेसिक और एडवांस में दोनों के लिए सेम मैथ्स है, ठीक है। बेसिक में कुछ जो बेसिक बेसिक क्वेश्चन आते हैं सारी एनसीईआरटी से ही आएगा, पेपर तो एनसीईआरटी से ही बनने वाला है। ज़्यादा आपको करना है तो आप प्रीवियस टेन ईयर के क्वेश्चन कर सकते हो। तो मैं आशा करता हूँ कि मैंने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए हैं और देखते रहिए मेरा चैनल doubt point, क्योंकि आपके सारे डाउट हमारे हैं। मेरी अगली वीडियो आने वाली है इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन कौन से है जिससे एग्जामिनेशन में ज़रूर क्वेश्चन आएगा और आपको कैसे पढ़ना चाहिए, मैथ्स को कैसे पढ़ना चाहिए, जल्द से जल्द आप सिलेबस को कंप्लीट कर सके। तो देखते रहिए मेरा चैनल doubt point.